Hello friends, कैसे हैं आप सब? मैं हूं स्वाति और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं पानी पूरी के तीखे चटपटे पानी की recipe. तो घर पे बनाएंगे तो बिल्कुल साफ़ सुथरा होगा और हेल्दी भी होगा। तो घर पे बनाने का इसे अलग ही सुकून होता है। तो आप इस video को लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको मेरा video पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने ये इमली ली थी, 50 ग्राम थी जो कि, और इसे हमने पानी में दो से तीन घंटे के लिए भिगो दिया था। ये अच्छे से फूल गई है। तो अब हम इसे छान लेंगे और इसके जो बीज वगैरह हैं इनको अलग कर देंगे और इसका पानी ऐसे निकाल लेंगे जो खट्टा खट्टा सा रहेगा। तो फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। तो ध्यान देना है हमें यहाँ पे ठंडे पानी का यूज़ करना है, तो तभी हमारा पानी ठंडा ठंडा सा बनेगा बिल्कुल। तो फिर हमने इसे अच्छे से छान लिया है। तो देख सकते हैं आप, ये हमारा इमली का पानी निकल आया। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे। अब हम बना लेंगे एक पेस्ट। तो जिसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले जार में डाली है ये थोड़ी सी हरी धनिया। तो हरी धनिया के ये जो डंठल वगैरह होते हैं ना, तो वो भी डाल लीजिएगा, इसका भी एक अच्छा सा टेस्ट आता है। और थोड़े से पुदीने पत्ते। और फिर मैंने यहाँ पे तीन हरी मिर्च डाल दी हैं। आप अपने हिसाब से तीखा या फिर जैसा पसंद करते हैं उस हिसाब से डाल दीजिएगा। और चार लहसुन के कलियाँ। और फिर इसमें हम डाल देंगे ये आधा चम्मच काला नमक। और बस ढक्कन को बंद कर लेंगे। अब हम इसका एक पेस्ट बना लेंगे, फ़ाइन पेस्ट। तो ये लीजिए हमारा पेस्ट भी बन गया। तो अब हमें क्या करना है, तो हमने जो इमली ली थी ना, इमली का पानी, उसी में हमें इस पेस्ट को डाल देना है पूरा। तो लीजिए अब हम ये जो जार है इसको भी थोड़ा सा पानी डाल के ऐसे खंगाल लेंगे और इसी में डाल देंगे। फिर उसके बाद हमने इसमें आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर डाला हुआ है। फिर इसको डालने के बाद हम इसमें डालेंगे ये एक चम्मच भर के Chaat masala. तो फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे ये काली मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च। फिर इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। ये नमक, क्योंकि नमक हमने पहले भी काले नमक का यूज़ किया था, थोड़ा सा ये नमक भी, इसका भी एक अलग स्वाद होता है, तो ये नमक भी डालेंगे। तो फिर उसके बाद हमने फिर से एक ग्लास के करीब पानी मिला लिया है इसमें, और ठंडा पानी मिलाया है हमने, ठीक है, फ्रिज का पानी यूज़ करिएगा। फिर उसके बाद ये देखिए तो हमारा पानी बन कर के तैयार है। तो अब हम इसे थोड़ा सा रिच बनाने के लिए इसमें ऐड कर देंगे ये बूंदी, जो रायते वाली बूंदी होती है ना, नमकीन बूंदी, उसी को। तो इसे डालने से इसका टेस्ट भी अच्छा लग हो जाता है और देखने में तो मज़ा ही आ जाता है। तो लीजिए मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है। तो पानी को रख देते हैं और जल्दी से चलते हैं, बतासे निकाल लेते हैं।
तो हमने एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाला हुआ है, थोड़ा सा नहीं, मतलब जितने में डीप फ्राई हो जाए। तो ये बतासे हमने बाहर से लिए हुए हैं। तो अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तेल बहुत ज़्यादा ना ही गर्म होना चाहिए और ना ही ठंडा, मतलब मीडियम होना चाहिए। तो इस बात का भी ध्यान दीजिएगा, मतलब बहुत ज़्यादा गर्म होगा ना तो ये हमारे पापड़ बन जाएंगे, ऐसे फूलेंगे नहीं। तो ऐसे ही मीडियम टेम्परेचर पे हमें ऐसे चलाते चलाते इसे निकाल लेना है। ऐसे जब हमारे ये बतासे बिल्कुल फूल जाएं तो निकाल लेना है। तो लीजिए, हमारे बतासे भी निकल आए हैं। तो हमने इसी तरीके से सारे बतासे निकाल लिए हैं। तो बतासे भी तैयार हो गए हैं, तो चलते हैं खाने। तो ये हमारा पानी है और मटर थोड़ी मैंने ऐसे उबाल ली थी और अब इसमें डाल देंगे थोड़े से आइस क्यूब्स, जिससे ये बिल्कुल ठंडा ठंडा सा हो जाए। तो फर्स्ट इसको ऐसे चला लेना है, स्टर कर देना है, जिससे ये थोड़ा सा बर्फ़ घुल जाए। ये देख रहे हैं ना कितना यमी सा लग रहा है पानी। तो अब जल्दी से एक बताशा लेंगे, उसको फोड़ेंगे और इसमें भर लेंगे ये मटर और प्याज। मुझे मटर के साथ खाना अच्छा लगता है। अगर आप लोगों को मसाला आलू बनाना है तो आप लोग वो भी ट्राई कर सकते हैं। तो बस ये मटर भरने के बाद हम इसमें भर लेंगे ये तीखा चटपटा सा पानी। मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है। तो फिर अब इसे हम ठंडा ठंडा तीखा तीखा सा एंजॉय करेंगे। हम्म। बहुत ही टेस्टी बना हुआ है फ्रेंड्स, मैं आपको बता नहीं सकती, ये तो आपको जब आप खुद ही बनाएंगे तभी पता चलेगा। तो फ्रेंड्स आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर भी करिएगा। तो जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।